नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव आज सदन में मंत्रियों पर गुस्सा हो गए और उन्होंने कहा कि कैसे कैसे लोगों को मंत्री बना दिया जाता है। हमारे साथ rjd के विधायक हैं chetan anand। जिस तरह से नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव आज गुस्सा गए सदन में, क्यों ऐसा क्यों हुआ?
देखिए, बात यह है कि जब स-, सवाल पूछा जाता है ए का तो बी का जवाब क्यों दिया जाए, और अगर हम लोग पूछ रहे हैं बी तो जा-, च-, ये लोग चले जाते हैं ई पर। समझ रहे हैं बात को? तो जो सवाल इनसे पूछा जाता है उसका इनके पास कोई जवाब है नहीं, गोल मटोल बातें कर रहे हैं। हाँ, अगर अध्यक्ष महोदय जब खुद बोल रहे हैं कि आपके पास जवाब नहीं है, फिर भी उसके ऊपर मंत्री लोग जो हैं उठ करके गलत जवाब देना ज़्यादा ठीक समझते हैं, ब-, बजाय इसके कि खुद से ये बोलें कि हाँ गलती हुई है, हम सुधार लेंगे या फिर हम दिखवाते हैं। ये जो नॉर्मल कर्टसी है वो कर्टसी भी ये लोग फॉलो नहीं कर रहे हैं। हाँ, अध्यक्ष महोदय को उठ करके बोलना, इनको बताना पड़ रहा है कि आपका सवाल जो, आप जो सवाल किया गया उसका आंसर नहीं है, उसका आंसर प्रिपेयर करके आइए। तो बताइए, पूरे bihar, पूरा bihar का जनता देख रहा है कि क्या हो रहा है और क्या कैसा कैसा इन लोग के से जवाब मिल रहा है। तो खैर, ये तो क्वेश्चन तो लाजमी है कि ऐसे लोग को मंत्री कैसे बना दिया गया जिनको अपना विभाग ही नहीं संभाला जा रहा है, जिनको क्या कहते हैं एक, आ, ठोस आंसर नहीं है, ऐसे लोग को कहाँ से बना दिया गया।
आप लोगों ने राजभवन मार्च किया था, क्या कुछ निकल के आया इसका परिणाम?
जी हम लोग तो देखिए ब-, आ, ये लगातार हम लोग सरकार से मांग करते रहे हैं कि जो दागी मन-, मंत्री लोग हैं उनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। और ये जो दोहरी नीति है कि मंत्रियों के लिए कानून कुछ और और आम जनता के लिए कानून कुछ और, ये रुकना चाहिए।
बात करें रामसूरत राय की, तो रामसूरत राय का कहना है कि नेता प्रतिपक्ष अब उनसे माफी मांगे, नहीं तो मानहानि का केस करेंगे।
देखिए, पूरा जो विवाद है, हाँ आप सबको पता है, सब पूरी जनता जान रही है कि क्या है और क्या नहीं, और इसके लिए माफ़ी मांगना हमको नहीं लगता कि कोई हम लोग को ज़रूरत है माफ़ी मांगने की।
आज सदन में किस चीज़ पे बहस हुई है खासकर?
अ, हम लोगों ने चीनी मिल का जो है क्वेश्चन उठाया था, हाँ, और ख़ास करके जो स्पेयर पार्ट था, मतलब जो स्पेयर बच जाता है उसके ऊपर हम लोगों ने, मतलब हमारे नेता ने क्वेश्चन उठाया कि आखिर वो गया कहाँ, हाँ जो स्क्रैप मटेरियल होता है वो क-, गया कहाँ, हाँ उसके ऊपर मंत्री महोदय के पास कोई जवाब नहीं था। मंत्री महोदय ने ये उचित नहीं समझा कि इसके ऊपर कोई ढंग से जवाब दिया जाए या फिर रिसर्च कराया जाए। हाँ, जो 20 करोड़ का मटेरियल था वो गायब हो जाता है और मंत्री महोदय दिखाते हैं कि 9 करोड़ का जो है उसके, उसमें से इन लोगों ने रिकवरी कराया है। अ, किसी एक, अ, मिल की बात चल रही थी, तो 20 करोड़ का मटेरियल अगर कहीं से गायब हो जाए, वो सरकारी पैसा गया, स-, लोगों का जो टैक्स पेयर मनी है वो चला गया, तो उसके ऊपर आखिर, आखिर जवाब कौन देगा? और अगर ये सरकार उस पर जवाब नहीं दे रही है तो क्यों नहीं दे रही है? मतलब कोई ना कोई बड़ी धांधली है इसीलिए शायद।
उस धांधली को रोकने, छुपाने की क्या ज़रूरत है? दिखाइए, बताइए लोगों को कि आखिर कहाँ धांधली और क्या हुई है।
सत्ता पक्ष कह रहा है कि जो नेता प्रतिपक्ष हैं उनमें परिपक्व की कमी है, अभी वह पूरी तरह से राजनीति में नहीं है।
आपके सामने मैंने पूरा केस समझा दिया, जनता समझ रही है, जनता जान रही है और जनता देख रही है कि ये लोग जो हैं बहुत बड़े पैमाने पे बहुत बड़ा कुछ जो है छुपाने की कोशिश की जा रही है। 20 करोड़ रुपए मायने रखते हैं टैक्स पेयर मनी, कोई कम कम वो है, 20 करोड़ समझते हैं कितना होता है। और आखिर उसका अगर स्क्रैप मटेरियल गायब हो जाता है किसी चीनी मिल से तो ये लाजमी है कि उसके ऊपर सवाल उठाना है।
कल उपेंद्र कुशवाहा जेडीयू में विलय कर गए, कैसे देखते हैं इसको?
जी चलिए, अब आ, क्या बोलेंगे कि आ, वो खुद बोलते हैं कि जनता का ये और जनता का वो, मतलब जनता, वो जानते थे कि जनता ने उन्हें बिल्कुल साइडलाइन कर दिया, इसीलिए वो कोई ना कोई बैसाखी ढूंढने का काम कर रहे हैं।
क्या लगता है, उनका कहना है कि लव और कुश की समीकरण हो गई है और कहना है सत्ता पक्ष का कि 2025 में नेता प्रतिपक्ष फिर से नहीं बनेंगे मुख्यमंत्री।
जात पात से ऊपर उठिए, bihar के बारे में सोचिए, यही हिदायत है हमारी सभी उन लोगों के, उन लोगों से जो मतलब जात पात के दायरे में बंधे हुए हैं। और ये जो आप ये जो समीकरण और ये सब वो समझाने की कोशिश कर रहे हैं, मैं उन्हें, वो मंत्री रह चुके हैं और मंत्री रह करके जाति सूचक समीकरण के अंदर अगर बंधे हुए हैं तो उनकी मेंटालिटी बताती है।
ये थे हमारे साथ rjd के विधायक chetan anand, जिन्होंने बताया कि सदन में क्या कुछ हुआ और जिस तरह से बात कर ले कि कल उपेंद्र कुशवाहा ने जेडीयू में विलय किया, उसके बाद से भी bihar में भी सियासत काफ़ी तेज है, क्योंकि लव और कुश का समीकरण फिर से एक साथ हो गया और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल इस पर बयान भी दिया था कि हम बहुत खुश हैं इस बात से। बने News4Nation के साथ कैमरा पर्सन नीरज के साथ मैं रंजन सिंह, patna.